वाज गूइंग अन्गे दार जी हूर मैं आगे हूँ आप लोगों के लिए लिएक और वीडियो लाइक शेर और सब्सक्राइब दबा दो तो भाई आज डिसकेशन हो रही थी कि बिग बॉस का रियल विनर कौन होना चाहिए आपके खुद के अलावा तो ये सवाल पूछा तो उर्फी जावेद ने बड़ा क्लियरली पूछा सबसे कि तुम्हारे अलावा अगर कोई शोका विनर हो तो कौन हो बेबिका ने तो फिर वही चाटने वाला काम करना पूजा भट ठीक है पूजा भट ने बोला एल्विश यादव जिया ने बोला अभिशेक ठीक है और मनीशा रानी ने बोला सीधा सीधा अभिशेक ठीक है अब बात आ जाती है जिनके बीच में एक्चल में कॉम्पिटीशन है ठीक है एल्विश और फुक्रे ने आपस में क्या बोला इसके बारे में हम बात करेंगे एल्विश का पॉइंट व इस चीज में बिल्कुल क्लियर पर आये शुरू से कि इस शव को जीतना अगर कोई डिजर्व करता है तो वो फुक्रा करता है तो उसने क्लियरली बोल दिया के मेरे अलmotion अब को यह यह जीतें गां तो अभी कि जीतेंगा ठीक है लेकिन जब अभी शेक से पूछा गया अभी शेक से पूचने पर उसने दो नाम लिए एक मनीशा रानी और एक एलविश यादव और उसने दोनों का point of view बताया कि अगर जर्नी की बात करो यानि दिमाग की अगर बात करो तो मनीशा रानी जीतनी चाहिए क्योंकि जर्नी बहुत टफ रही है और factful reason है लेकिन अगर दिल से बात करो कि कौन दिल से चाहता हूं के जीते मेरे अलावा तो एलविश जीते तो वह बात अलग है तो मतलब वह भी बड़ी clear चीज है यार बंदा अंदर से जो चीज चाहता है लेकिन एक actual heavy fact को आप ignore करके नहीं चल सकते ठीक है मनीशा रानी ने उन्हों में से choice की बात करो तो जर्नी के लेवल पर मनीशा रानी दोनों में से जीतनी बनती है तो वह बात थी तो भाई आपके एसाब से क्या लगता है कि किसका POV बेटर है comment section में लिको में को बताओ आज live पर discuss करेंगे साड़े दस बजे आ जाना इसी topic पर discuss करेंगे प्लस वीडियो तो आई रही है